तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वास्त होंगे, और सभी चान बोडिक चाम कि अच्छी तरसे त्यारी कर रहे होंगे, क्योंकि आप सभी का जो पोडिक चाम होने बलावा, कुछ दिनों के बाद होने वाला है, तो ऐसे में आप लोग तो विः की तरफ से बहुत बड़ी फैसला लिया घाए किस बात की फैसला है साइज जनकार इस वीडियो में आपको विः वुट के अदग चानल की सूर देंगे यह वीडियो को देखने से यह पैदा हुआ कि आपका पेंडिंग में नहीं पड़ेगा तो वीडियो को सुरू आपको परिशार्थियों के लिए पूरी तरह से बरजित किया गया है और जो भी परिशार्थी यदि इस प्रकार के कोई परिशार्थियों के लिए अध्यांदेना अवश्क है कि परिशा केंद्रों पर प्रवेश के अनुमती परिशा प्रारम होने के 10 मिनट पूर्व तक ही मिलेगी अर्थात जो परिशा फर्स सिटिंग में 9 बजे प्रारम होगी उस परिशा के अंदर पर परिशार्थी को 9 बज कर 20 मिनट तक हर हाल में पहुंचना आनिवारे होगा और उन परिचाद दो पाले कि एक बज़ कर पैठालिस मिनत से शुरूआ होगा इसके बाद आहिए पर पहुंचेंगे उन्हें परिच्ट्वा वार ہیں शास्थmentalे नहीं पर 2017 कि नहीं जाती है और फिर उनका पूरा वर्ष या तो वेर्थ हो जाता है या उनको वैकलपिक माध्यमों से अन्धे परिक्षा में करना जाओंगा कि आप समय से काफी पूर्व परिशा के दिरों पर पहुंचें और या जो समय सीमा 10 मिनिट की दी गई है या अधिक्तम सीमा है इससे भी आप काफी पहले पहुंचें ताकि आपको परिशा के दिरों पर प्रवेश में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहों और ट्रैफिक जाम या इत्यादी अंग किसी भी प्रकार की दिस जिले में कोई समस्या होती है उसके कारण आपको परिशा में किसी प्रकार की कटनाई नहीं हो इस परिशा के दिरों पर पूरी तरह कड़ाई के साथ कदाचार रहित और स्वाच परिशा कराने के लिए बिहार विद्याले परिशा समिती द्वारा सभी जिलों की डियेम्स को और एस्पीज को आवश्यक दिशानी देश निर्गत किये गया है और इसकी आलोग में सभी जिलों में परियाब संग्या में दंडादिकारी, पुलिस प्रादिकारी और पुलिस बलों की प्रत्निक्ति इन सभी परिशा के अंदरों पर की गई है इसके साथ ही सभी जिलों में जोनल दंड अधिकारी सूपर जोनल दंड अधिकारी और फ्लाइंग स्कॉड्स की प्रत्यूंति की गई है परिक्षार्थियों का दो बार फिस्किंग करने के अंदेश दिया गया है एक बार गेट पर और दूसरी वाज़ा परिक्षार्थि बैट जाएंगे परिक्षाके अंदरों पर उस समय पुन परिक्षार्थियों की दुबारे जाश कराई जाएगी और पच्चिस परिक्षार्थियों पर एक विक्षक की वेवस्था की गई है और ये विक्षक उन परिक्षार्तियों के सफल और कदचार रहीत परिक्षार्ट संचालन के लिए पूरी तरह से जिम्मवार होंगे और इस आशाय का उन्हें घोशना पत्र भी दिया जाना है सभी परिशाके इंदरों पर संबंदित जिलों के संबंदित पर अधिकारियों द्वारा धारा 144 लागू कर दी गई है और इसके साथ साथ परिशाके इंदरों पर CCTV की विवरस्था की गई है और प्रतेक 500 परिशारतियों पर वीडियो कैमरा की भी दरस्ता की गई है और इसके अलावा परिशा के दिरों के बाहरी भागों में भी वीडियोग्राफर की गई है